नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज के 18 अप्रैल 2023। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। एक तो इशू है वो रहेगा Same Sex marriage को अप्रूवल देने से संबंधित, लीगैलिटी देने से संबंधित है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज चल आज हुई है, उससे संबंधित है। दूसरा हम देखेंगे Maharashtra में हीट स्ट्रोक की वजह से कुछ डेथ्स हुई हैं, तो वो हम समझेंगे। तीसरा म्यांमार का जो रोहिंग्या क्राइसिस है उससे संबंधित आर्टिकल है, वो हम समझेंगे। तो तीन आर्टिकल से देखते हैं। फर्स्ट जो आर्टिकल है, issue in same sex marriage. देखो, पांच जजेस की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के पास में ये मुद्दा है, जिसको लीड कौन कर रहे हैं? Chief justice of India justice D Y Chandrachud, और उनके अलावा चार और जजेस हैं। तो बेसिकली ये है कि Same Sex marriage को लीगली रिकग्निशन मिले, इसकी डिमांड की जा रही है। तो पहले ये सवाल जो था ये तीन जजेस की बेंच के सामने था सुप्रीम कोर्ट में ही, पर उस टाइम पे ये कहा, बोले कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स का यहाँ पर फंडा थोड़ा सा अटक रहा है, साथ में स्पेशल मैरिज एक्ट है, इसका भी मुद्दा आ रहा है। तो बोला इस चीज़ को थोड़ा सा ब्रॉडली और डिटेल में अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, इसलिए टाइम और जो बेंच साइज़ है वो भी बढ़ा करके तीन की जगह पाँच कर दी गई। अल्टीमेटली पाँच जजेस की बेंच जो है वो सुनवाई कर रही है। ठीक है, तो इसमें अगर देखें तो केस जो है वो सेम सेक्स कपल है एक, जिसमें कपल में ये दो इंडिविजुअल्स है, सुप्रियो और अभय, जो हैदराबाद में दिसंबर 2012 में मिले, और इन्होंने वेडिंग कम कमिटमेंट सर्टिफिकेट जो है सेरेमनी है वो सेलिब्रेट करनी है अपनी रिलेशनशिप की। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इनका ये कहना है कि हमें भी लीगल एक रिकग्निशन मिलना चाहिए। पिटिशन में ये डिमांड की जा रही है कि सेम सेक्स कपल जो है वो उनको भी अधिकार होते हैं कि हाँ उनके अधिकार हों, उनके विशेष अधिकार हों अपने रिलेशनशिप को लेकर के, उनकी भी ऑब्लिगेशंस होती हैं। ठीक है, और ये सारी चीज़ें कब होगी? जब इनकी प्रोटेक्शन हो प्रॉपर लॉ के बेसिस पे, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स जो हैं उनको मिले। इसके अलावा राइट टू अडॉप्ट, ठीक है, right to have children, surrogacy, ठीक है, सरोगेसी का मतलब आप जानते हो किस तरीके से एक लेडी अपने एग्स जो हैं वो दूसरी लेडी या दूसरी वुमेन के वॉम्ब में इम्प्लांट करवा देती है, और फिर उसके बाद में जो बच्चा पैदा होता है उसको अपना बच्चा बोलती है। मतलब ये एक सिस्टम होता है सरोगेसी का, सरोगेसी का किराए की कोख मतलब। रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करना, इनहेरिटेंस, मेंटेनेंस, ठीक है, टैक्स बेनिफिट्स, बोले ये सारे बेनिफिट मिलते हैं। इवन कई जगह तो एम्प्लॉयमेंट में भी बेनिफिट मिल जाते हैं जब आप मैरिड होते हो। तो बोले जब हम सेम सेक्स इंडिविजुअल्स अगर साथ में रहते हैं और हमारा मैरिज का रिलेशनशिप हम कंटिन्यू कर रहे हैं, तो उसको प्रॉपर रिकग्निशन जब मिल जाएगा तो उसके बेसिस पे हमें ये बोले ये बेनिफिट्स भी मिलने लग जाएंगे। शादी करके रहना ही नहीं होता है, बोला कुछ लीगल राइट्स भी होते हैं, उनका रिकग्निशन भी होना चाहिए। इसके अलावा आपको पता है कि अगर कोई विडो है या विडोवर है, मतलब या तो पति पति ख़त्म हो गया, पत्नी ख़त्म हो गई, तो डेथ के बाद में भी जो है वो बेनिफिट्स मिलते रहते हैं। कई बार पेंशन्स हैं वो मिलती रहती हैं, बच्चे हैं वो भी बेनिफिट लेते हैं प्रॉपर्टी का। तो बोलो वो चीज़ें कहीं ना कहीं यहाँ पर डिप्राइव हो जाएगी अगर Same Sex marriage को आप अप्रूवल नहीं देते हो। मतलब एक ब्रॉड डिमांड है, ठीक है। इसके अलावा एक एक्ट है the transplantation of human organ act. इसमें हम क्या बोलते हैं कि भाई जो रिलेटिव है, नियर रिलेटिव्स हैं, उनके ऑर्गन्स को आप यूटिलाइज़ कर सकते हो। तो सवाल ये है कि जब यूटिलाइज मतलब यूज़ कर सकते हो अगर वो डोनेट करना चाहते हैं खुशी खुशी, ठीक है, जैसे किडनी का इशू आ गया, कुछ भी आ गया। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि डोनेशन जैसे बेनिफिट भी लेने में आसानी हो पाएगी अगर Same Sex marriage को अप्रूवल मिलता है। ये आर्ग्यूमेंट्स है बेसिकली कि क्यों Same Sex marriage को लीगल रिकग्निशन देना चाहिए। इसके अलावा इनकम टैक्स एक्ट 1961 का सेक्शन 80 है, उसमें कुछ डिडक्शन मिलता है, उसके बेनिफिट मिल जाएंगे अगर लीगल रिकग्निशन मिल जाता है। इसके अलावा शादी जो है वो सोसाइटी में एक एक्सेप्टेंस भी क्रिएट करती है। सीधी बात है, सोसाइटी में अगर हम किसी को रिकग्नाइज़ करते हैं तो आप खुद देखा करो किस तरीके से परसेप्शंस क्रिएट होते हैं, कोई कंवारा होता है तो या कोई मैरिड होता है तो तो बोले इस तरीके से बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं। इसलिए कहीं ना कहीं ये जो सिस्टम है, ठीक है, जिसमें आप लीगल रिकग्निशन प्रोवाइड करो Same Sex marriage को। फिर पिटीशन में ये बोला गया है कि इक्वालिटी जो है वो आप मतलब सेक्सुअलिटी के बेसिस पे आप किसी को डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते हो, उसी से नहीं होती है। उसके अलावा लाइफ के दूसरे हिस्से भी होते हैं, जैसे घर, वर्क प्लेस, पब्लिक प्लेस, ठीक है, वहाँ पर भी एक एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, तब जा कर के हो पाएगी। और उसके लिए बोला लीगल बैकिंग हो जाएगी तो बेनिफिट होगा, ठीक है। सेम सेक्स कपल्स को बेनिफिट मिल सकता है तो किसके अंडर में? स्पेशल मैरिज एक्ट ऑफ 1954, जिसमें इंटर रिलीजियस और इंटर कास्ट मैरिजेस को अप्रूवल देने के संबंध में प्रोविज़न है। तो ये बताया जा रहा है कि इस एक्ट में सेक्शन 4 है ना, उसमें आप Same Sex marriage को ऐड कर सकते हो। पिटीशन में ये बात भी बोली गई है। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 14 right to equality before law, article 15 right against discrimination on ground on of religion, race, caste, sex, place of birth, article 19 freedom of speech and expression, article 21 protection of life and personal liberty of constitution. बोले ये सारे आर्टिकल्स का भी प्रोटेक्शन होना जरूरी है। अगर Same Sex marriage को आप नहीं रिकॉग्नाइज करते हो तो आर्टिकल 14, 15, 19, 21 इन सब का बोला वायलेशन हो जाएगा। तो ये तो है पिटीशन, मतलब सुप्रीम कोर्ट में रिक्वेस्ट कि हाँ जी आप इस चीज़ पे नज़र डालो कि कितनी ज़्यादा ज़रूरत है Same Sex marriage को लीगल रिकग्निशन देने की। अब हम बात करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने 12 मार्च और 16 मार्च को दो काउंटर एफिडेविट अपनी तरफ से सबमिट किए हुए हैं और उसमें साफ साफ लिखा कि बोला शादी का जो इंस्टीट्यूशन है वो समाज का होता है और इसमें इससे संबंधित अगर कोई भी प्रोविज़न करने हैं तो उसमें जुडिशरी का इंटरवेंशन एक्सक्लूसिव नहीं होना चाहिए। बजाय इसके ज़रूरत यह है कि लेजिस्लेचर जो कि पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स का वहाँ पर एक हाउस है, लोकसभा राज्यसभा की हम बात करें तो बोला वहाँ पर प्रॉपर डिबेट होगा तो उसके बेसिस पे ये रिकग्निशन दिया जा सकता है। अगर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट कोई गाइडलाइन इशू कर दे, रिकग्निशन देने की बात कर दे, तो बोले ये कहीं ना कहीं आप सोशल इश्यूज में अपने इंटरवेंशन क्रिएट कर दोगे जो कि आने वाले टाइम पर प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो ऐसे में बोला ये काम लेजिस्लेचर का है। अब हम देख लेते हैं सुप्रीम कोर्ट के कुछ ऐसे जजमेंट्स जिसमें सेम सेक्स से रिलेटेड जो भी रिलेशनशिप होती है उसको रिकॉग्नाइज करने से संबंधित क्या क्या बातें बोली है। 2006 का केस है Lata Singh versus state of UP, Shafin Jahan versus Ashokan KM 2018 का केस है, Lakshmibai Chandra Chandragi B versus the state of Karnataka 2021। इसमें ये कहा है कि आर्टिकल 21 जो है उसके अंडर में राइट टू मैरी जो है वो बिल्कुल दिया हुआ है। इसका मतलब ये हो गया कि एक इंडिविजुअल अपनी चॉइस के किसी भी इंडिविजुअल के साथ शादी कर सकता है आर्टिकल 21 के बेसिस पे। ये क्वेश्चन आया हुआ है प्रीलिम्स में, ठीक है, सीधा कि राइट टू मैरी जो है वो किसका पार्ट है, तो आर्टिकल 21 का पार्ट है, ठीक है। दूसरी अगर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने 2017 का जो के एस पुट्टास्वामी केस है उसमें भी ये कहा था कि जो L G B T Q community से बिलोंग करने वाले इंडिविजुअल हैं, आप उनके अधिकारों को रोक नहीं सकते, उनके भी उतने ही अधिकार हैं जो नॉर्मली आप किसी एक और जो male female sex oriented individuals हैं उनको देते हो, ठीक है। राइट टू फ्रीडम या फिर the essence of liberty and freedom, ये इनका भी पार्ट है। राइट टू प्रिवेसी आर्टिकल 21, ये इनका मतलब जो भी इंडिविजुअल इंडियन सिटीजन है उन सबका अधिकार है। फिर इसके अलावा 2018 में जो केस आया नवतेज सिंह जौहर एंड अदर्स वाला केस यूनियन ऑफ इंडिया के खिलाफ, तो इसमें क्या है, L G B T Q community को क्या कह दिया कि उनको सभी अधिकार मिलेंगे, उनको सारे जो लिबर्टीज कॉन्स्टिट्यूशन में एक इंडिविजुअल को मिलती है वो सारी L G B T Q I plus community को भी मिलेगी। तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं वो एक तरीके से लिबरल स्टैंड शो करते हैं सुप्रीम कोर्ट का। बाकी देखो क्या वर्डिक्ट रहा क्या नहीं, कल न्यूज़पेपर में आ जाएगा तब और देख लेंगे हम। बाकी फिलहाल जो डिमांड है वो हमने देखी, सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टैंड है वो हमने देखा, और प्रीवियस सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं उनकी हमने बात की। इस केस में पर्टिकुलरली क्या वर्डिक्ट रहा, क्या सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस रहेंगी, वो हमें कल पता पड़ेगी। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है, Maharashtra में हीट स्ट्रोक की वजह से तेरह जनों की डेथ हो गई। बेसिकली ये मुंबई में, नवी मुंबई में ये एक ह्यूज गैदरिंग थी, पता पड़ा वहाँ पर टेम्परेचर राइज हो गया, गर्मी पड़ गई और उसकी वजह से वहाँ पर तेरह जनों की डेथ हो गई। तो बोले ये अपने आप में इंडिया में हीट वेव की वजह से जो डेथ्स हुई है एक सिंगल इंसिडेंट में, ये हाईएस्ट है, ठीक है, इसके पहले इतना ज़्यादा नहीं हुआ। तो इसके पीछे क्या कारण है? देखो नॉर्मली अगर देखा जाए तो टेम्परेचर राइज होने की वजह से हम समझते हैं कि हाँ डेथ हो गई। तो कभी भी गर्मी ज़्यादा पड़ने से डेथ नहीं होती है। गर्मी ज़्यादा पड़ने के साथ साथ में अगर ह्यूमिडिटी कंटेंट भी ज़्यादा हो जाता है ना हवा में, तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। क्योंकि अगर गर्मी ज़्यादा पड़ेगी तो सीधी बात है पसीना आएगा, स्वेट बनेगा और स्वेट फिर बाद में ज़्यादा गर्मी की वजह से इवेपोरेट हो जाएगा और बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन रख पाएगा। पर क्या होता है कि हाई टेम्परेचर कंडीशन में अगर हाई ह्यूमिडिटी भी मेंटेन हो गई तो वो कंडीशन होती है वेट बल्ब टेम्परेचर। और इस वेट बल्ब टेम्परेचर में क्या हो गया कि पसीना जो आ गया वो अब स्वेट जो है वो इवेपोरेट नहीं हो पा रहा है और वो हमारी बॉडी के टेम्परेचर को उल्टा बढ़ा देता है। तो इस वजह से फिर क्या होता है, टेम्परेचर हमारी बॉडी का राइज हो जाता है, जिसकी वजह से फैटेलिटी हो जाती है, डेथ हो सकती है। तो बोले ये एक अपने आप में बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है ह्यूमिडिटी। बाकी तो यहाँ पे क्या हुआ इंसिडेंट कुछ क्लियर नहीं है, बाकी मेन जो लॉजिक था वो यही था। इसके अलावा ज़्यादा कुछ काम की इसमें बताई हुई नहीं है, फैक्चुअल चीज़ें बताई है। फिर हम सीधे आते हैं बात पे कि देखो क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है, ठीक है। क्लाइमेट चेंज की वजह से ऐसे इंसिडेंट्स और बढ़ सकते हैं। फरवरी महीने में इस तरीके का ऑलरेडी इवेंट हो चुका था, वो बात अलग है कि मार्च एंड में थोड़ी बारिश हो गई तो थोड़ी रिलीफ मिल गई, ठीक है, नहीं तो फरवरी में टेम्परेचर एक बार तो स्ट्राइक कर गया था, थर्टी प्लस में पहले ही चला गया था मिड फरवरी में, ठीक है। फिर मार्च में थोड़ी रेनफॉल हुई तो थोड़ा कंट्रोल हुआ टेम्परेचर। अब क्लाइमेट के हिसाब से देखें तो जैसे कि हम El Nino ला नीना वाला सेगमेंट डिस्कस करते रहते हैं, तो ला नीना का लास्ट फेज चल रहा है, ठीक है। ला नीना कम हो रहा है और El Nino राइज हो रहा है। और ला नीना जब होता है ना तो ला नीना जो है वो एक तरीके से ग्लोबली कूलिंग इफेक्ट क्रिएट करता है, ठीक है। और ला नीना अगर वीक पड़ रहा है इसका मतलब क्या हो गया, ग्लोबली टेम्परेचर अभी क्या हो रहा है, राइज। El Nino जो है वो ला नीना का बिल्कुल ऑपोजिट है, टेम्परेचर राइज होना जो है वो कॉमन रहता है El Nino में। और साथ में अगर El Nino ईयर रहता है, है ना, तो इसका मतलब टेम्परेचर ज़्यादा, और टेम्परेचर ज़्यादा वाली कंडीशन में फिर हमारे Monsoon भी वीक पड़ जाता है। Monsoon और El Nino का मैकेनिज्म हमने प्रीवियसली डिस्कस किया है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया। बाकी आप आराम से वीडियो वाले सेक्शन में जाओ चैनल पे और आपको पता पड़ जाएगा ला नीना El Nino को हमने कितना डिटेल में डिस्कस किया है, तो हम दोबारा वही चीज़ पिक नहीं करेंगे। पॉइंट ये है कि क्लाइमेट चेंज भी एक रियलिटी है, इसकी वजह से भी हीट स्ट्रोक आना एक पॉसिबिलिटी बनती है। वैसे देखा जाए तो कहीं पर भी कोई मास गैदरिंग होती है ना तो उसके लिए प्रॉपर गाइडलाइन इशू की जाती है कि वहाँ पर प्रॉपर पानी की व्यवस्था हो, अगर किसी के डिहाइड्रेशन हो तो ओ आर एस पिला करके उनको वापस प्रॉपर रखा जाए, ठीक है। मेडिकल इंटरवेंशन के लिए फर्स्ट एड किट वहाँ पर अवेलेबल होता है। इसके अलावा N D M A, national disaster management authority, वो और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इनके द्वारा गाइडलाइन दी जाती है अगर कोई पॉलिटिकल रैली होती है तो, क्योंकि वही सीधी बात है, मास गैदरिंग होती है तो कुछ ना कुछ ऐसे इंसिडेंट इंसिडेंट्स हो ही सकते हैं। तो ये एक अपने आप में बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन देखने को मिली है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है रोहिंग्या एंड म्यांमार इशू। देखो हुआ क्या है कि गैम्बिया, ये अफ्रीकन कंट्री है, गैम्बिया ने म्यांमार के खिलाफ एक केस लगाया। कहाँ पे? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, ICJ में, जो कि नेदरलैंड्स द हैग में लोकेटेड है। और इसमें क्या केस था कि भाई म्यांमार ने इंटरनेशनल जेनोसाइड कन्वेंशन को ब्रीच किया है, वायलेट किया है, और वहाँ पर जो रोहिंग्या मुस्लिम्स हैं उनके साथ एट्रोसिटीज़ की है, जिसकी वजह से बहुत सारे रोहिंग्याज की तो डेथ हो गई और बाकी जो हैं वो कई लाखों की संख्या में म्यांमार से भाग करके कहाँ चले गए, बांग्लादेश में। तो बोला वहाँ पर जेनोसाइड का एक इवेंट देखने को मिला है। तो गैम्बिया ने केस किया था ये म्यांमार के खिलाफ में। अब म्यांमार जो है वो ये डिमांड कर रहा था कि भाई हमें दस महीने का टाइम दे दो जिससे कि हम रिप्लाई दे सकें, काउंटर मेमोरियल रजिस्टर करा सकें। तो इस केस को फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने रिजेक्ट कर दिया, बोला आपको इमीडिएटली जवाब देना होगा। और म्यांमार में आपको पता भी रूल किसका चल रहा है, जुंटा रिजीम चल रहा है, वहाँ की मिलिट्री का रूल चल रहा है। तो क्लियर क्लियरली अगर देखें तो म्यांमार की रिक्वेस्ट को वहाँ पर ICJ ने रिजेक्ट कर दिया। आगे देखें तो 2017 में होता क्या है, एक क्लियरिंग ऑपरेशन करके म्यांमार के मिलिट्री ने ऑपरेशन कंडक्ट किया, जिसमें म्यांमार में जो रहाइन प्रोविंस है, या रखाइन पढ़ रहे हो ना, ये रहाइन है, ठीक है, इस रहाइन स्टेट में रोहिंग्या जो रहते हैं उनके ऊपर एट्रोसिटीज़ करनी शुरू कर दी। म्यांमार में आपको पता है नेशनल रिलीजन क्या है, बुद्धिज़्म, तो इस वजह से वहाँ से उन लोगों को मजबूरन भागना पड़ा और कहाँ सेटल होना पड़ा, बांग्लादेश में। और बांग्लादेश में एक आइलैंड है जिसका नाम है कॉक्स बाजार, वहाँ पर इनको रोहिंग्याज को सेटल कर रखा है। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ, एक्सोडस हुआ, मास एक्सोडस हुआ, एथनिक क्लींजिंग भी बोला गया कि एकदम से जो मुस्लिम्स है रोहिंग्याज उनको एकदम ख़त्म करने की कोशिश की गई। तो ये अपने आप में जेनोसाइड का इवेंट हुआ कि नहीं, इसीलिए यहाँ पर म्यांमार के खिलाफ में केस हो गया, ठीक है। अब देखो 2017 में जो ये इंसिडेंट हुआ था उस टाइम पर म्यांमार में एक तरीके की डेमोक्रेटिक सिस्टम चल रही थी, पर डेमोक्रेसी वहाँ पर क्या है कि वहाँ की पार्लियामेंट में म्यांमार में 25% सीटें जो हैं वो आर्मी के लिए, मिलिट्री के लिए रिजर्व हुआ करती है। तो इस केस की वजह से क्या हो गया कि मिलिट्री ने फिर अपनी इंटरवेंशन डाल दी।
और आज आप खुद देख लो कि 2021 से लेकर के 2023 में हम पहुंच गए हैं। मिलिट्री ने 2020 के इलेक्शन के बाद में वहाँ पर कू कर दिया और वहाँ की जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है उसको बिल्कुल कोलैप्स कर दिया। और अब वो मिलिट्री जो है वो अपनी तरफ से नए इलेक्शंस कंडक्ट कराना चाहती है, पर उसके ऊपर लोगों को विश्वास नहीं है। बोले ये कहाँ पर मिलिट्री कब से प्रॉपर इलेक्शन कराने लग गई। ठीक है, अब क्या है कि वहाँ पर एक तरीके से एक पोलैरिटी क्रिएट हो रही है, एक तरफ मिलिट्री है और दूसरी तरफ प्रो डेमोक्रेसी ग्रुप्स हैं। जैसे कि प्रो डेमोक्रेसी ग्रुप है उनमें एक तो नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट है, इसके अलावा एक ऑर्गेनाइजेशन और है जो मेनली हाईलाइटेड है जिसका नाम है यहाँ पर पीपल्स डिफेंस फोर्स। ये तो चाहते हैं कि भाई कैसे भी करके रोहिंग्यास को वो सारे अधिकार मिलने चाहिए जो कि नॉर्मली म्यांमार के इंडिविजुअल को मिलते हैं, चाहे वो डेमोक्रेटिक हो, फेडरल हो या राइट बेस्ड पॉलिटी हो, हर तरीके से इंडक्ट किया जाए। जबकि मिलिट्री है वो ये कहती है कि ये जो जिस तरीके की प्रो डेमोक्रेटिक सिस्टम ऑपरेट कर रहे हैं दूर दूर से, बोलो उनको हम बिल्कुल क्रश कर देंगे। इसका मतलब ये हो गया कि मिलिट्री बिल्कुल भी रेडी नहीं है कि रोहिंग्यास के बारे में वो सोचे भी। ठीक है, अब देखो एक तरीके से मिलिट्री पे बहुत सारे प्रेशर भी है, ठीक है, जुंटा रूल पे भी, और दूसरी तरफ अगर देखिए तो रोहिंग्यास जो हैं वो अपने घर पे डेफिनेटली जाना चाहेंगे। तो अब ये सिचुएशन अभी क्रिएट हो रही है। ठीक है, तो मेन पॉइंट जो थे वो हमने देख लिए, ठीक है ना। ओके, तो डिस्कशन में यही आर्टिकल्स थे और आप एक बार नज़र डाल लो जो भी आपको कोई देखने की पॉइंट लगे तो मेन मेन जो चीज़ें थी वो हमने देख ली। ठीक है, डिस्कशन यही खत्म है। Thank you.